हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम आपके लिए मैथ का पहला प्रैक्टिस सेट लेके आए हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, ठीक है। तो दोस्तों चलते हैं, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों देखिए, पहला प्रश्न है, एक बक्से की लंबाई दस मीटर है, चौड़ाई छः मीटर एवं ऊंचाई चार मीटर है, ठीक है। बक्से में पंद्रह घन मीटर आयतन वाले कितने घन रखे जा सकते हैं? तो दोस्तों देखिए, फार्मूला क्या होता है, बड़े बक्से का आयतन क्या होता है, ठीक है। बड़े बक्से का आयतन यानी कि लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, L into B into H, ठीक है। और दोस्तों देखिए, और जो छोटे बक्से का आयतन क्या होगा, एल क्यूब, यानी कि भुजा क्यूब कर सकते हैं। और जो बनने वाले घनों की संख्या ये एन हो जाएगा, ठीक है। तो लंबाई देखिए क्या है बड़े बक्से की, दस है, ठीक है, और चौड़ाई है छः, ऊंचाई है चार। तो देखिए दस गुणे छः गुणे चार। अब ये छोटे बक्से का घन की ये पंद्रह, तो ठीक है, तो ये बनने वाले घनों की संख्या हो जाएगी। तो देखिए काट के देखते हैं, तीन पंचे पंद्रह, तीन दूनी छः, ठीक है, पाँच दूनी दस, तो दो गुणे दो गुणे चार, दो गुणे दो गुणे चार, दो दूनी चार, चार चौको सोलह, तो आंसर हो जाएगा इसका डी नंबर सोलह, ठीक है, डी हो जाएगा। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और लाइक करना मत भूलिएगा चैनल वीडियो, ठीक है। और अगला प्रश्न देखिए, के के किस मान के लिए एम माइनस टू व्यंजक M square minus five M plus K का गुणनखंड है, ठीक है। तो एम के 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 किस मान के लिए, यानी के की वैल्यू निकालनी है। तो दोस्तों देखिए, इस एक इसका तरीका है कि आप यहाँ पे जो वैल्यू दी गई है, ठीक है, इसमें आप रख लीजिए सिक्स की जगह, मतलब के की जगह सिक्स रख लीजिए, एम की जगह टू रख लीजिएगा, ठीक है। तो आपका और बराबर करने पे जीरो आना चाहिए, तो आपको इस तरीके निकाल सकते हैं। बाकी दूसरा जो दूसरा मेथड है वो ज़्यादा सुविधाजनक है, स्टेप बाय स्टेप। देखिए तो ये एम माइनस टू एक व्यंजक है इसका, यानी कि एम माइनस टू बराबर जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो एम बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, ठीक है। तो एम की वैल्यू हम लोग यहाँ पे कितना रखेंगे, दो रख के देखेंगे। दोस्तों वीडियो लंबा हो सकता है तो आप धैर्य बनाए रखिएगा। तो एम की वैल्यू दो रखेंगे तो दो का स्क्वायर चार, ठीक है, और फाइव एम, एम यानी कि दो, दो पंचे दस प्लस के, ठीक है, गुणनखंड है यानी कि जीरो रख दें इसको सामने हम, ठीक है। तो चार में दस गया, माइनस का छः प्लस के बराबर जीरो, तो के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, के की वैल्यू आ जाएगी छः, यानी कि ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा इसका भी, ठीक है। तो दोस्तों अगला प्रश्न है पंद्रहवां नंबर, ठीक है, देखते हैं। देखिए आलू के दाम में पच्चीस परसेंट घट जाने पर एक व्यक्ति तीन सौ साठ रुपये में साढ़े सात किलोग्राम आलू अधिक खरीद सकता है। आलू का वास्तविक मूल्य क्या था? दोस्तों देखिए, मान लिया पहले आलू एक्स रुपये के जी था, ठीक है, यानी कि कितना लेता था, देखिए तीन सौ साठ में कितना ले सकता है, फिर इतना ले सकता है ना, ठीक है। और बाद में मूल्य क्या हो गया, एन तीन सौ साठ बट्टे पच्चीस परसेंट दोस्तों घट रही है, यानी कि एक्स गुणे पिछहत्तर हो गया, ठीक, पिछहत्तर बट्टे सौ। अब दोस्तों ये कितना ले रहा है, साढ़े सात किलोग्राम आलू अधिक खरीद रहा है, यानी कि अभी ले रहा है ये पंद्रह बट्टे दो, साढ़े सात को हम लोगों ने लिख लिया पंद्रह बट्टे दो, ठीक है। इस तरीके से सात दूनी चौदह प्लस एक पंद्रह बट्टे दो, तो इस तरीके हो गया। अब दोस्तों हम लोग समीकरण बना के देखते हैं, ठीक है, इसका क्या होगा। तो दोस्तों देखिए तीन सौ साठ में, ठीक है, और तीन सौ साठ में ये भी देखिए पहले रेट क्या था, तो पहले दोस्तों देखिए एक्स के जी था, ठीक है, एक्स रुपये रेट था। अब बाद में क्या हो गया, एक्स का पिछहत्तर बट्टे सौ, ठीक, पिछहत्तर बट्टे सौ को दोस्तों हम लोग ऊपर लिख लेते हैं डबल जीरो, समझ गए होंगे आप, ये माइनस लगा देते हैं बीच में। अब पंद्रह बट्टे दो किलोग्राम अतिरिक्त आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग समीकरण बनाते हैं इसका, इसका, ठीक है। तो दोस्तों देखिए छत्तीस तीन सौ साठ इसमें हम लोग कॉमन ले लेंगे ऊपर, तो क्या बनेगा पिछहत्तर एक्स पंद्रह बट्टे दो। अब दोस्तों देखिए अंदर क्या आएगा, ये पिछहत्तर इसमें जाएगा, यानी कि सेवेंटी फाइव इधर आएगा माइनस हंड्रेड, ठीक है, आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये काट के देखते हैं, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह चौका साठ, चौबीस है, ठीक है। हम लोग ये थोड़ा ऊपर का निकाल लेते हैं, कलर चेंज कर देते हैं। तो देखिए अब ये आएगा सौ माइनस पिछहत्तर करेंगे कितना आएगा, पच्चीस आएगा, पच्चीस बट्टे पिछहत्तर एक्स, और ये चौबीस मल्टीप्लाई में था, ठीक है, इसके चौबीस हम लोग यहाँ लिख लेते हैं, बराबर कितना हो गया एक बटा दो, ठीक है। अब देखिए पच्चीस तिहाई पिछहत्तर, तीन आएगा इधर, ठीक है, तीन अट्ठे चौबीस, आठ दूनी सोलह, यानी कि एक्स बराबर सोलह रुपये प्रति किलोग्राम पहले का मूल्य था, ठीक है। यदि बाद का मूल्य पूछा जाए तो पच्चीस परसेंट घट रहा है, यानी कि इसका एक चौथाई, यानी कि बारह रुपये बाद का मूल्य हो जाएगा, ठीक है। तो इसको यदि आपको समझ में ना आ जाओ तो आप थोड़ा वीडियो दोबारा देख लीजिएगा, इसको दस सेकंड पीछे करके, तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं।
एक घड़ी को अंकित मूल्य से बत्तीस रुपये की छूट देकर बेचने पर, बत्तीस रुपये की छूट दे दी गई, फिर भी दोस्तों उसको लाभ हो रहा है पंद्रह परसेंट का। यदि घड़ी का क्रय मूल्य यानी खरीदा था उसने तीन सौ बीस में, तो अंकित मूल्य पर बेचने से कितने प्रतिशत का लाभ होगा? तो दोस्तों देखिए क्या करते हैं इसको, देखिए तीन सौ बीस का क्रय मूल्य था, अब दोस्तों देखिए इसको पंद्रह परसेंट का लाभ हो रहा है अभी भी, यानी कि तीन सौ बीस का पंद्रह परसेंट कितना हो जाएगा, अड़तालीस रुपया। ठीक है, तो देखिए तीन सौ बीस में अड़तालीस जोड़ेंगे आ जाएगा तीन सौ अड़सठ। तीन सौ अड़सठ रुपये की जब पंद्रह परसेंट लाभ होगा तब मिलेगी। अब बत्तीस रुपये की छूट भी दी थी, यानी बत्तीस रुपये और जोड़ लें हम लोग। ठीक है, कितना हो जाएगा, तो चार सौ रुपया हो जाएगा। ठीक है, तीन सौ बीस की वस्तु चार सौ में बेच रहे हैं तो कितना लाभ होगा, तीन सौ बीस घटा लेते हैं इधर, अस्सी रुपये लाभ होगा हम लोग को। अब तीन सौ बीस का अस्सी रुपये कितना होगा, तो देखिए तीन सौ बीस का एक्स, एक्स बटे सौ is equal to अस्सी। ठीक है, जीरो जीरो आठ चौका बत्तीस चार। ठीक है, एक मिनट थोड़ा पीछे करते हैं, अस्सी तो एक्स बराबर अस्सी गुणे सौ बटे तीन सौ बीस, आठ चौका बत्तीस चार, ऊपर सौ हो गया पच्चीस, पच्चीस परसेंट लाभ आएगा। ठीक है, तीन सौ बीस का अस्सी होता है पच्चीस परसेंट, आठ चौका बत्तीस आप सीधे ऐसे भी देख सकते थे, पच्चीस परसेंट आएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, ये काफ़ी लंबा प्रश्न है तो इसको हम लास्ट में बताएंगे आपको। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं अठारह नंबर, सत्रह नंबर दोस्तों अभी मैंने स्किप कर दिया है क्योंकि लंबा प्रश्न है तो टाइम टेकन है ये, इसको हम लास्ट में बता देंगे आपको। अभी अठारह नंबर देखते हैं। तो दोस्तों देखिए अठारह नंबर काफ़ी अच्छा सवाल है। देखिए seventy two minus seventy two minus seventy two इस तरीके है। तो दोस्तों देखिए हम लोग उसको मान लेंगे एक्स। अब दोस्तों देखिए हम लोग एक बार इसका स्क्वायर करेंगे, एस की स्क्वायर तो कितना आ जाएगा, minus seventy two minus seventy two, इस तरीके से डैश अनंत तक आ जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों देखिए ये जो वैल्यू है ये सेम ऊपर वाली वैल्यू है कि नहीं है, ये जो वैल्यू नीचे दी गई है ये सेम ऊपर वाले तरीके है, तो क्या हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर बराबर सेवेंटी टू माइनस एक्स। ठीक है, अब इस समीकरण को हम लोग हल करेंगे। ठीक है, एस स्क्वायर बराबर सेवेंटी टू माइनस एक्स, अब इधर एक्स आ जाएगा प्लस एक्स प्लस बहत्तर is equal to zero. अब दोस्तों हम लोग गुणनखंड करेंगे, गुणनखंड करना तो आता ही होगा आपको। तो देखिए नौ और आठ, नौ आठ बहत्तर, ठीक है, x square plus nine x plus x plus बहत्तर is equal to zero. दोस्तों ये बहत्तर माइनस का इधर आएगा, जब इधर बराबर में था तो माइनस का आएगा तो माइनस का हो जाएगा। ठीक है, Eight x, x x plus nine minus का एट लेंगे कॉमन, ठीक है, एक्स प्लस नाइन हो जाएगा बराबर जीरो। तो दो गुणनखंड क्या हो जाएंगे, एक्स प्लस नाइन और एक्स माइनस एट, ठीक है। तो x plus nine x minus eight is equal to zero, ये हुआ है। अब देखिए एक्स बराबर माइनस नाइन, तो माइनस नाइन तो हो सकता नहीं है, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से भी देख सकते हैं और वैसे भी एक्स बराबर आठ, तो आठ हो जाएगी इसकी वैल्यू, ठीक है, यानी कि इसका आंसर होगा आंसर नंबर डी आठ। अब दोस्तों देखिए ये उन्नीस नंबर सवाल है, काफ़ी सरल है। यदि आपको थोड़ा सी आई वगैरह लगाया होगा, एस आई सी आई, तो सिंपल है आपके लिए, एक सेकंड में हो जाएगा, दो सेकंड में तो हो ही जाएगा। और दोस्तों यदि आपने सी आई वगैरह कम लगाए होंगे तो थोड़ा टाइम लगेगा। तो दोस्तों देखिए फार्मूला क्या होता है, ए बराबर पी वन प्लस आर बटे सौ की पावर एन होता है, ठीक है। कलर चेंज कर लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों देखिए पी की वैल्यू पता करनी है हम लोग को, ए दिया गया, ए दिया गया है तेरह हज़ार तीन सौ दस बराबर पी की वैल्यू पता करनी है वन प्लस दस है ये, दस बटे सौ की पावर तीन। अब देखिए ग्यारह बटे दस हो गया, ये ग्यारह बटे सौ हो गया, ठीक है। तेरह हज़ार तीन सौ दस बराबर पी ग्यारह एक सौ दस बटे सौ हो गया क्यूब, ठीक है। इस तरीके करेंगे तो देखिए अब हम लोग, अब देखिए इसको हम लोग सही से अगर गौर से देखें तो ये क्या है, एक सौ दस का क्यूब है। इसको हल करके देखते हैं हम लोग, क्यूब नहीं दोस्तों सॉरी, एक सौ दस का क्यूब नहीं है, ठीक है। इसको हम लोग हल करके देखते हैं। ये हो गया, बन गई इक्वेशन। अब देखिए एक सौ दस गुणे एक सौ दस गुणे एक सौ दस बटे सौ गुणे सौ गुणे सौ, ये ग्यारह क्यूब था दोस्तों, ठीक है। अभी पी इधर आएगा, पी भी रहेगा गुणे में, और ये तेरह तीन सौ दस इस तरह हो जाएगा। अब देखिए जीरो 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 जीरो, तो देखिए यहाँ आ जाएगा तेरह हज़ार तीन सौ दस बराबर दस हज़ार पी is equal to ये तेरह हज़ार तीन सौ दस हो जाएगा। तेरह हज़ार तीन सौ दस से तेरह हज़ार तीन सौ दस कट जाएगा। अब पी ये जो है इधर चला जाएगा तो पी की वैल्यू आ जाएगी दस हज़ार, ठीक है। थोड़ा स्पेस कम पड़ गया इसलिए सही समझ में शायद ना आया आपको। बाकी तेरह हज़ार तीन सौ दस यदि आपका ए रहेगा, मिश्र धन रहेगा, तो आपका मूलधन दस हज़ार होगा तीन वर्षों में, ठीक है। पीछे का निकालना था तो इसका ऑप्शन भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अब देखिए इतने अगला प्रश्न काफ़ी सरल है अगला वाला। तो देखिए एक सौ पचास रुपये प्रति किलोग्राम और दो सौ रुपये प्रति किलोग्राम चाय को किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण का मूल्य एक सौ पैंसठ रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए। तो दोस्तों देखिए एक सौ पचास रुपये प्रति किलोग्राम का ये रख दिया हमने, दो सौ रुपये वाला इधर रख दिया, ठीक है। दोस्तों देखिए ये काफ़ी ये सवाल जो रहते हैं एलिगेशन मेथड से करने बहुत ईजी हो जाते हैं, यदि आप वैसे करेंगे तो बहुत लंबा पड़ जाएगा। तो देखिए एक सौ पैंसठ रुपये आ रहा है इधर, एक सौ पैंसठ, तो देखिए एक सौ पैंसठ घटाएंगे दो सौ में कितना आएगा, थर्टी फाइव आएगा, और डेढ़ सौ में घटाएंगे तो पंद्रह आएगा, ठीक है। अब देखिए पाँच से काट के देखते हैं, पाँच त्रिक पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, यानी कि सेवन रेशियो थ्री में बेचने पे एक सौ पैंसठ रुपये प्रति किलोग्राम हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों इक्कीस नंबर। तो दोस्तों देखिए इन प्रश्नों को करने के लिए सबसे पहले हम लोग ऑप्शन वाइज पुट करके देखते हैं, ठीक है। ऑप्शन से करने पे सॉल्व जल्दी हो जाते हैं। तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्या पाँच वर्ष पूर्व राम की आयु श्याम की आयु की तीन गुनी थी, दस वर्ष बाद राम की आयु श्याम की आयु की दो गुनी हो जाएगी। तो दोस्तों हम लोग पहले ऑप्शन नंबर सी रख के देखते हैं, ठीक है। तो देख दोस्तों देखिए सबसे पहले यदि आपको ऐसे सवाल मिल जाए तो ऑप्शन नंबर ए मत रखिए, क्योंकि अधिकतर में ए ऑप्शन नहीं होता है। तो हम लोग ऑप्शन नंबर सी रख के देखते हैं। तो पाँच वर्ष पूर्व यानी कि वर्तमान में दी गई है ये, तो ये पाँच वर्ष पूर्व यानी कि तीस हो जाएगी, ये पाँच वर्ष पूर्व दस हो जाएगी, तो दस तीस, ये तो पहला मामला ठीक है। दूसरे मामले में इसमें दस जोड़ेंगे तो पैंतालीस हो रही है, इसमें दस जोड़ेंगे पच्चीस, तो ये दो गुना नहीं हो रहा है, तो यानी कि ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा, ठीक है। हम लोग अब देखते हैं रख के बी ऑप्शन रख के देखते हैं, ठीक है। अब देखिए पाँच वर्ष पूर्व की बात करें तो पैंतालीस हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा पंद्रह। अब इसमें दस जोड़ेंगे तो साठ हो जाएगा ये, ये हो जाएगा तीस, तो तीन दूनी साठ, पंद्रह तो पैंतालीस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी ही राइट होगा। हम इसको सॉल्व करके दिखा देते हैं आपको किस तरीके आप सॉल्व करना चाहेंगे, किस तरीके से सॉल्व होगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये पाँच वर्ष पूर्व की बात कर रहा है, तो यानी कि अभी की उम्र देखिए पाँच वर्ष पहले की उम्र मान लेते हैं हम लोग एक्स थी, ठीक है। तो यानी कि अभी की होगी एक्स प्लस फाइव, तो एक्स प्लस फाइव निकालना रहेगा हम लोग के। तो देख दोस्तों देखिए ये क्या दी गई, श्याम की उम्र की दी गई, ठीक है। तो श्याम की उम्र होगी एक्स, तो राम की होगी एक्स थ्री एक्स, ठीक है। अब देखते हैं, देखिए इसमें हम लोग दस वर्ष बाद, तो दस वर्ष बाद क्या होगा, तो दोस्तों देखिए वर्तमान के हम लोग क्या कहेंगे, श्याम की क्या है एक्स प्लस फाइव, तो दस जोड़ेंगे इसमें तो एक्स प्लस, देखिए x plus five plus ten ये हो जाएगा वर्तमान उम्र, ठीक, मतलब दस साल बाद की उम्र, और ये राम की उम्र three x plus five plus ten, तो ये वन अपॉइंट टू का रेशियो हो जाएगा, ठीक है। हम लोग इसको हल करके देखते हैं, तो एक्स प्लस पंद्रह अपॉन थ्री एक्स प्लस पंद्रह is equal to one by two.
अब देखिए दोस्तों दो का गुणा ऊपर होगा तो क्या होगा, टू एक्स प्लस तीस, अब इसका गुणा इधर होगा तो थ्री एक्स प्लस पंद्रह हो जाएगा। अब देखिए ये पंद्रह इधर जाएगा तो पंद्रह हो गया ये three x minus two x x, यानी कि श्याम की उम्र पाँच, श्याम की उम्र निकल आई एक्स, ये पंद्रह निकल आई, ठीक है। अब ये क्या थी, पाँच साल पहले की थी, तो वर्तमान में क्या हो जाएगा एक्स प्लस फाइव बराबर बीस वर्ष। अब दोस्तों देखिए एक्स प्लस फाइव बराबर बीस हम लोग का ऑप्शन बी में सिर्फ दिया गया था, और हम लोग यहाँ से निकाल लेते हैं थ्री एक्स, पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस ये हो गई पाँच साल पहले की, तो पैंतालीस में तीन पचास, पचास और बीस वर्ष आ गया आपका ऑप्शन नंबर बी राइट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए ये है किन्हीं सात क्रमिक संख्याओं का औसत बासठ है, पहली और छठी संख्या के योगफल का दो गुने का चौथाई भाग बताइए। तो दोस्तों देखिए कोई भी संख्याएं हो, सम संख्या दी गई है और टोटल दी गई सात नंबर, यानी कि चौथा नंबर उसका होगा उसका औसत, यानी कि इसको हम लोग रख देते हैं ऑप्शन बीस में बासठ, ठीक है। बासठ दिया गया हम लोग का औसत है, यानी कि चौथे नंबर पर रखेंगे ये, ठीक है। पांचवा छठा इधर आएगा, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां भी इधर आएगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए पहले में बासठ है, ये ये हो जाएगा साठ, ये हो जाएगा अट्ठावन, ये हो जाएगा छप्पन, अब ये क्या हो जाएगा चौंसठ, ये हो जाएगा छाछठ और ये हो जाएगा अड़सठ, ठीक है। तो क्या बोला, पहली पहली हो गई छप्पन और छाछठ ये हो गई छठी नंबर, ये हो गई छाछठ, ठीक है। तो इनके योगफल का दो गुने का चौथा है भाई, योगफल का दो बटा चार निकालना है, यानी कि एक बटा दो मान लेते हैं। ये क्या हो गया छः छः, ये हो गया एक सौ बत्तीस, एक सौ बाईस हो गया दोस्तों, सॉरी एक सौ बाईस, एक सौ बाईस गुणे दो बटे चार करेंगे, यानी कि एक बटे दो करेंगे, ठीक है। एक बटे दो हम लोग लिखते लिख, लिख लेते हैं सिंपल सा, एक बटे दो, तो मल्टीप्लाई मतलब डिवाइड करेंगे इकसठ हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि ऑप्शन नंबर राइट हो जाएगा पहला। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। ये तो दोस्तों देखिए ये सवाल देखने में थोड़ा काफ़ी टफ लगते हैं, लेकिन ये टफ ज़्यादा नहीं होते हैं, ठीक है। देखते हैं क्या होगा इनका हल। देखिए एक नल को एक टैंक, एक नल को भरने में लगाता है पाँच घंटा, दूसरा नल उसे लगाता है दस घंटा में भर सकता है, तीसरा नल साढ़े सात घंटा में खाली कर सकता है। यदि तीनों को एक साथ खोला जाए तो टैंक को भरने में लगने वाला समय क्या होगा। इसको साढ़े सात को दोस्तों हम लोग लिख लेते हैं पंद्रह बटे दो है, तो एक ही चीज़। तो दोस्तों देखिए सिंपल सा ये इतना लगाते हैं एक बटा पाँच, एक बटा दस, ये एक बटा पन, ये हो जाएगा दो बटे पंद्रह, समझ गए होंगे आप, ठीक है। ये भरते हैं इसलिए पॉजिटिव में रहेंगे, ये घटा रहा है क्योंकि खाली कर रहा है, ठीक है। तो ये ऐसे हो जाएगा, इसको हम लोग टोटल लासा ले लेंगे तो आ जाएगा तीस, पाँच छक्के छः, त्याई तीन माइनस पंद्रह दूनी दो दूनी चार, छः तीन नौ, नौ में चार गया पाँच बटा तीस, यानी कि वन बाई सिक्स, यानी कि सिक्स आवर लेंगे टोटल भरने में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। और दोस्तों देखिए ये अगला प्रश्न है, यदि आंकड़ों उनसठ बासठ पैंसठ एक्स एक्स प्लस टू बहत्तर पिचासी उन्नीस की माध्यिका उनहत्तर हो, टोटल कितने अंक का देख लेते हैं हम लोग, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि लास्ट के तीन हटा दीजिए, ठीक है, और शुरुआत के तीन हटा दीजिए। अब हम लोग को मतलब है इन दोनों से, यानी कि इन दोनों का sum by two is equal to माध्यिका होगा, ठीक है। तो इन दोनों का सम कर लेते हैं, x x plus two by two is equal to उनहत्तर ही ये है, ठीक है। तो ये नौ दूनी अठारह, वन थर्टी एट हो गया, ये बराबर टू एक्स प्लस टू, तो टू एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ छत्तीस बाई टू कर लेंगे तो आ जाएगा sixty eight, option number B right हो जाएगा। दोस्तों आप माध्यिका निकालना है तो जानते ही होंगे, ठीक है, इसलिए मैंने ये हाइड कर दिया, आप समझ गए होंगे कि माध्यिका में पहले माध्यिका क्या होती है सम संख्याओं की, बीच के जो दो पद होते हैं सम संख्या में बाई टू करने पे हो जाता है, ठीक है। तो ये अगला प्रश्न है लास्ट है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो लाइक जरूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, ठीक है। तो बताते हैं ये प्रश्न कैसे हल होगा। तो देखिए दोस्तों, एक लंबा वृत्ताकार शंकु एक आयतन लंबा वृत्ताकार बी शंकु के आयतन का तीन गुना है, शंकु बी की ऊंचाई ए की अपेक्षा तीन गुनी है, तो ए की त्रिज्या बी की त्रिज्या से अनुपात निकालना है। तो देखिए सबसे पहले शंकु का आयतन क्या होता है, तो होता है आयतन एक बटा तीन pi R square H, simple था, ठीक है। तो इन फार्मूलों को आपको याद रखना चाहिए हमेशा। तो दोस्तों देखिए आयतन क्या है, आयतन हम लोग वी मान लेते हैं, ठीक है, वी ए मान लेते हैं और वी बी मान लेते हैं। तो वी ए ठीक है का आयतन लंबा वृत्ताकार शंकु बी के आयतन का तीन गुना, यानी कि वी बी बराबर तीन बट्टे एक, ठीक है। ये ऊपर चला जाएगा तो तीन गुना निकल आएगा, इस तरीके निकाल सकते हैं आप। अब दोस्तों देखिए आयतन बराबर क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच होगा, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ये ए के लिए है, ये बी के लिए इधर रखते हैं, बी के लिए भी सेम होगा, ठीक है। हम लोग को देखो दोस्तों देखिए ये एच बी कर लेते हैं, इनको बी लिख लेते हैं, ये ए हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये से कट जाएगा, ये से ये कट गया, ठीक है दोस्तों, एक बटा तीन पाई, एक बटा तीन पाई कट जाएगा, तो R square A H one, तो ये इस तरीके हो जाएगा। कलर चेंज कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए ये R square H A upon R square B H बराबर क्या हो जाएगा, तो V A upon V B तीन बटे एक हो जाएगा, ठीक है। तो आर वन स्क्वायर तीन बटे एक हो गया। और दोस्तों देखिए हम लोग क्या दिया गया, ऊंचाई, ऊंचाई ए की अपेक्षा तीन गुनी है, तो ऊंचाई रख लेते हैं दोस्तों हम लोग, ठीक है। तो ये तीन आ जाएगा बी में, ऊंचाई तीन रख लिया, तो ये तीन गुणे तीन यानी कि R A square upon R B square बराबर नौ बटे एक हो गया, ठीक है। अब ये स्क्वायर में स्क्वायर कट जाएगा, मतलब ये स्क्वायर में हम लोग अंडर रूट लेंगे तो नौ का अंडर रूट क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो तीन बटे एक ऑप्शन में हो जाएगा आंसर, ठीक है। आंसर नंबर ए राइट है। तो दोस्तों देखिए ये कुछ प्रैक्टिस सेट थे, यदि आपको कुछ सवाल समझ में ना आया हो। अच्छा दोस्तों एक सवाल रह गया है, तो इस क्वेश्चन में मैं बता देता हूँ सत्रह नंबर, ठीक है। ये काफ़ी लंबा दोस्तों सवाल पड़ जाएगा, वो वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, लेकिन बताने की कोशिश करते हैं जल्दी से। तो देखिए दोस्तों ये इस तरीके किया जाएगा, cosec theta plus cot theta को बराबर एम दिया गया है, तो इसको हम लोग one upon sine cos theta upon sine theta m लिख लेते हैं। फिर लासा लग लेने पे one plus cos theta upon sine theta बराबर एम आ जाएगा। तो दोस्तों, दोस्तों देखिए ऑप्शन में हम लोग को एम स्क्वायर वाले दिए गए हैं, तो हमने कि हम लोग को स्क्वायर करना पड़ेगा इसका, ठीक है। तो स्क्वायर करके देखने पे ये आएगा सिंपल सा। फिर उसके बाद दोस्तों देखिए इसको जब हम लोग ओपन करेंगे, दोनों ओर का वर्ग करेंगे, तो ये one plus cos square theta upon two cos theta upon one minus cos square theta बराबर एम स्क्वायर हो जाएगा, ठीक दोस्तों। इसका हम लोग संयुग्म गुणा करेंगे इसमें, तो ये इस तरीके हो जाएगा। अब दोस्तों देखिए इसको हम लोग एक बार ऊपर माइनस कर रहे हैं तो नीचे प्लस करेंगे, ठीक है, नीचे ऊपर माइनस कर रहे हैं तो नीचे प्लस करेंगे। अब इसको दोस्तों इसमें क्या था, M upon M square upon one था, तो ऊपर माइनस कर रहे हैं नीचे प्लस करेंगे। दोस्तों सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ यही है, यदि आपको इस तरीके गुणा करना आ जाएगा, इस तरह के ऊपर से माइनस नीचे प्लस कर लेंगे तो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों देखिए इसको हम लोग हल करने के बाद क्या आएगा मिलेगा, ये कॉस स्क्वायर कॉस स्क्वायर से जुड़ जाएगा, माइनस का ये भी है, ये प्लस का हो जाएगा बाहर निकलने पे, ये प्लस का ही है। तो दोस्तों देखिए ये टू कॉस थीटा ये हो जाएगा, वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये इधर हो जाएगा two cos theta plus two नीचे वाला हो जाएगा, ठीक है। देखिए ये कैंसिल हो जाएगा इससे, इससे तो ये इस तरीके हो जाएगा। दोस्तों मुझे लगता है शायद ये आपको सवाल थोड़ा समझ में ना आया होगा, हालांकि आप दोस्तों इसकी प्रैक्टिस करेंगे इस क्वेश्चन की तो आपको आ जाएगा आसानी से। दोस्तों बाकी पेपर कैसा लगा आपको बताइए ज़रूर, और लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।